कंप्लीट GK book है उसके जो एमसीक्यूज़ हैं वो स्टार्ट कर रहे हैं। तो सबसे पहले MODERN HISTORY से शुरू करेंगे। MODERN HISTORY में किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं, कंप्लीट बुक को हम यहाँ पर रिवाइज़ करेंगे। तो आज का जो आपका चैलेंज है वो 15 क्वेश्चंस का है। 15 में से आपके कितने क्वेश्चन सही जाते हैं वो आप हमें कमेंट करेंगे, ठीक है। और साथ ही साथ चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे चैनल की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं RAKESH YADAV SIR की कंप्लीट जो GK book है उसकी 15 क्वेश्चंस को हम देखेंगे। तो ये पहला पार्ट है। पहले हम MODERN HISTORY कवर करेंगे, देन मिडाइवल हिस्ट्री कवर होगी, देन उसके बाद एंशिएंट हिस्ट्री, उसके बाद फिर पॉलिटी, ज्योग्राफी, सभी पार्ट्स को हम धीरे धीरे कवर करते चले जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं आज का हमारा first question RAKESH YADAV SIR की सिर्फ बुक जो GK की है। तो आधुनिक भारत का इतिहास चैप्टर 1 है ये। तो इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, 15 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आज हम देखेंगे। इसी तरह से बाकी सारे क्वेश्चंस भी हम इस तरह से धीरे धीरे कवर करते चले जाएंगे और 15 में से आपके कितने क्वेश्चन सही जाते हैं वो आप हमें कमेंट करेंगे। तो सबसे पहले क्वेश्चन पे आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। कह रहा है कि गांधी जी के गिरफ्तार होने के पश्चात निम्न में से किसने नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किया था। तो गांधी जी के गिरफ्तार होने के बाद किसमें किसने नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किया था, किसने संभाला था उसको? तो वो संभाला था option number C Abbas Tyabji ने। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। अब्बास तैयबजी ने गांधी जी गिरफ्तार होने के बाद नमक सत्याग्रह को संभाला था। नीचे यहाँ पर इसकी व्याख्या दी रखी है पूरी, आप वीडियो को पॉज करके इसे पढ़ सकते हैं। नीचे इसका पूरा बता रखा है कि नमक सत्याग्रह में गांधी जी को गिरफ्तार होने के बाद नमक सत्याग्रह का नेतृत्व अब्बास तैयब जी ने किया था। तैयब ने ही धरासना सत्याग्रह का आयोजन किया था, जिसका ब्रिटिश सरकार ने क्रूरता से दमन किया, जिसका जिक्र अमेरिकी पत्रकार वे मिलर ने भी किया था। अब्बास तैयब जी को गुजरात का वयोवृद्ध पितामह भी कहा जाता है। तो नीचे हर क्वेश्चन के नीचे व्याख्या मिलेगी, उसकी उसकी एक्सप्लेनेशन मिलेगी, आप वीडियो को पॉज करके उसे पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित हुआ? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित हुआ था? तो वो हुआ था ऑप्शन नंबर डी, लाहौर अधिवेशन में। लाहौर अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्ण स्वराज का जो था लक्ष्य वो घोषित हुआ था। और लाहौर अधिवेशन कब हुआ था? 1929 में ये लाहौर अधिवेशन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बारडोली सत्याग्रह के नेता कौन थे? तो बारडोली सत्याग्रह के नेता कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो बारदोली सत्याग्रह के नेता कौन थे? तो बारडोली सत्याग्रह के नेता थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। और गांधी जी ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की क्या दी थी? उपाधि भी दी थी। तो नीचे हर क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन है, ये क्वेश्चन कब आया था, कौन से पेपर में आया था, वो भी आपको साथ में दे रखा है, ठीक है। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा चैनल को, ठीक है। तो नीचे एक्सप्लेनेशन भी दे रखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, वेदों की ओर लेटो किसका कथन था? तो वेदों की ओर लेटो, वेदों की ओर लोटो किसका कथन था? तो वेदों की ओर लोटो कथन था किसका? दयानंद सरस्वती का। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। तो वेदों की ओर लेटो लोटो का नारा स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था। इसका बचपन का नाम क्या था? मूल शंकर। पूरी एक्सप्लेनेशन दे रखी है हर क्वेश्चन की, बहुत अच्छे क्वेश्चन हैं, बहुत प्यारी बुक है, ठीक है ना। हर क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन आपको मिलेगी, लेटेस्ट क्वेश्चन हैं इसके अंदर। तो वेदों की ओर लोटो का जो कथन था वो किसने दिया था? दयानंद सरस्वती ने दिया था। और इसका जो इनका जो मूल नाम था वो क्या था? मूल शंकर था।
ठीक है, तो नीचे और भी इसकी एक्सप्लेनेशन है, आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं आराम से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नाव नोआखाली स्थित है, नोआ नोआखाली कहाँ स्थित है? तो नोआखाली स्थित है कहाँ पर? ऑप्शन नंबर बी बांग्लादेश में। नोआखाली कहाँ स्थित है? नोआखली, नोआखली कहाँ स्थित है? नोआखली स्थित है बांग्लादेश में। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास सिक्स्थ क्वेश्चन। यहाँ इसकी एक्सप्लेनेशन दे रखी है कि नोआखाली स्वतंत्र से स्वतंत्रता से पूर्व बंगला बंगाल का स्थान था, लेकिन चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को यह भाग पूर्वी पाकिस्तान का हिस्सा बन गया। ठीक है, तो पूरी एक्सप्लेनेशन है, आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। आगे बात करते हैं, गांधी जी को सर्वप्रथम किस वर्ष सत्याग्रह के दौरान गिरफ्तार किया गया? तो सबसे पहले गांधी जी को गिरफ्तार किया था कौन से वर्ष? 1908 में। सत्याग्रह के दौरान वर्ष कौन से साल में? 1908 में गिरफ्तार किया गया था। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। कहता है कि 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश सरकार द्वारा सत्ता हस्तांतरण का कारण था। तो 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को ब्रिटिश ब्रिटिश सरकार द्वारा सत्ता हस्तांतरण का कारण क्या था? तो ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा। इसी दिन जापानी सेनाओं के एडमिरल माउंटबेटन के सामने आत्मसमर्पण किया था। इसी दिन सत्ता का कारण था, इसी दिन जापानी सेनाओं के एडमिरल माउंटबेटन के सामने आत्मसमर्पण का आत्मसमर्पण किया था। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। बंगाल में स्थायी बंदोबस्त किसके द्वारा लागू किया गया? तो बंगाल में जो स्थायी बंदोबस्त है वो किसके द्वारा लागू किया गया था? Option number D Lord Cornwallis के द्वारा बंगाल में स्थायी बंदोबस्त जो था वो लागू किया गया था। बंगाल में स्थायी स्थायी बंदोबस्त का जो बंदोबस्त था वो किसने लागू किया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इसे लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। भारत में गरम दल के प्रमुख नेता कौन थे? भारत में गरम दल के प्रमुख नेता कौन थे? Bal Gangadhar Tilak. Option number D इसका करेक्ट हो जाएगा। तो बाल गंगाधर तिलक जो जी थे वो भारत में गरम दल के प्रमुख नेता थे। नीचे इसकी व्याख्या दे रखी है, पूरी एक्सप्लेनेशन है। गरम दल गरम दलीय का आशय अपनी मांगों को ब्रिटिश सरकार से मनवाने के लिए दृढ़ता से मांग रखना, हड़ताल प्रदर्शन करना था। भारत में गरम दल के अग्रणी नेता के रूप में तिलक जी को मान्यता प्राप्त है। बाल गंगाधर तिलक सबसे महत्वपूर्ण नेता थे। ब्रिटिश लेखक वैलेंटाइन शिरोल ने इन्हें भारत के अशांति का जनक भी कहा जाता है और इन्हें वे बेलगांव कर्नाटक से होम रूल आंदोलन प्रारंभ किया था। होम रूल आंदोलन भी किसने शुरू किया था? बाल गंगाधर तिलक ने दिया गया था। तो ये पूरी एक्सप्लेनेशन है, तो अगर आपको एक्सप्लेनेशन पढ़नी है तो आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, टेंथ क्वेश्चन पे। टेंथ क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है कि किस सिद्धांत के माध्यम से गांधी जी के गांधी जी ने आर्थिक असमानता को दूर करने का समर्थन किया। किस सिद्धांत के माध्यम से गांधी जी ने आर्थिक असमानता को दूर करने का समर्थन किया था? वो किया था ऑप्शन नंबर सी, न्यासधारिता का सिद्धांत। न्यासधारी का सिद्धांत से गांधी जी ने आर्थिक असमानता को दूर करने का समर्थन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, इलेवंथ क्वेश्चन देखते हैं क्या है। महात्मा गांधी जी ने सविनय अवज्ञा की प्रेरणा किस किससे ली थी? तो सविनय अवज्ञा की जो प्रेरणा थी गांधी जी ने किससे ली थी? वो ली थी थोरो से। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा की प्रेरणा किससे ली थी? थोरो से ली थी। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा इसका।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। सिविल सेवा में चयनित पहले भारतीय कौन थे? तो सिविल सेवा चयनित पहले भारतीय कौन थे? वो थे सत्येंद्र नाथ टैगोर। सत्येंद्र नाथ टैगोर जो थे वो सिविल सेवा चयनित यानी कि सिविल सर्विसेज में जो चुने गए पहले भारतीय थे। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट हो जाएगा। नीचे इसकी एक्सप्लेनेशन दे रखी है, आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। आगे बात करते हैं, सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली को भारत के किस अधिनियम के माध्यम से लागू किया गया था? तो सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली को भारत के किस अधिनियम से लागू किया था? ऑप्शन नंबर बी यानी कि मार्ले मिंटो सुधार 1909। तो मार्ले मिंटो जो सुधार था 1909, उसमें सांप्रदायिक निर्वाचन प्रणाली को भारत के मार्ले मिंटो सुधार 1909 के माध्यम से जो किया गया था वो लागू किया गया था। ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नीचे इसकी एक्सप्लेनेशन है, आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में निम्न में से किसने भाग लिया था? तो द्वितीय गोलमेज यानी कि सेकंड राउंड टेबल जो कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें से इन्होंने इनमें से किसने भाग लिया था? तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। सरोजनी नायडू जी ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। जो चार ऑप्शन दे रखे हैं उनमें से सरोजनी नायडू नायडू जी ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में क्या लिया था? भाग लिया था। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बात करते हैं फिफ्टींथ क्वेश्चन की। आज की इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन कहता है कि निम्न में से किस किन नेताओं के कहने पर 23 फरवरी 1946 को शाही विद्रोही ने नौ, नौ सैनिकों के आत्मसमर्पण किया था। निम्न में से किस किन नेताओं के कहने पर 23 फरवरी 1946 को शाही विद्रोही नौ सैनिकों ने आत्मसमर्पण किया था? किस किस नेता के कहने पर किया था? तो फिफ्टींथ का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नहीं, फिफ्टींथ का जो सही आंसर हो जाएगा वो सी, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। वल्लभ भाई पटेल तथा मोहम्मद अली जिन्ना जी के कहने पर जो ब्रिटिश शाही नौसेना थे उन्होंने आत्मसमर्पण किया था। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, इसके एक्सप्लेनेशन नीचे दे रखी है कि ब्रिटिश शाही नौसेना ने नौसेना में भारतीय मूल के नौ सैनिकों ने अपने साथ होने वाले नस्लीय भेदभाव के विरोध में विद्रोह 1946 कर दिया था। शीघ्र यह विद्रोह मद्रास और कलकत्ता में फैल गया। ब्रिटिश सरकार के विद्रोह के प्राप्ति कठोर रुख को भापते हुए कांग्रेसी नेता वल्लभ भाई पटेल व जिन्ना ने सैनिकों को आत्मसमर्पण करने को तैयार कर लिया। तो आत्मसमर्पण किसके कहने पर किया था? वल्लभ भाई पटेल और मोहम्मद अली जिन्ना के कहने पर आत्मसमर्पण जो था वो किया गया था। तो गाइज ये थे आज के हमारे पंद्रह GK और GS question RAKESH YADAV SIR की बुक से। ठीक है, तो ये कंप्लीट बुक हम करेंगे। पहले आपका MODERN HISTORY होगा, पूरी कंप्लीट MODERN HISTORY हम कवर करेंगे। ठीक है ना, ऑप्शन वाइज MODERN HISTORY होगा, देन आपका होगा मिडाइवल हिस्ट्री, मिडाइवल हिस्ट्री होगा, देन आपका होगा एंशिएंट हिस्ट्री। एंशिएंट हिस्ट्री के सभी क्वेश्चंस को करने के बाद फिर हम बढ़ेंगे अपना पॉलिटी की ओर। पॉलिटी करेंगे, उसके देन आगे ज्योग्राफी, अपना पॉलिटी, ज्योग्राफी, देन साइंस, सब कुछ इसमें कवर करेंगे टर्न बाय टर्न। ठीक है, तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल को इसी तरह की और वीडियोस के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, नेक्स्ट फिफ्टीन क्वेश्चन में। अभी के लिए इतना ही। Thank you, thank you very much.